बताओ मुझे CELL ANALYSIS क्या है। एक्चुअली इसको मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ मल्टीपल मेथड से, थोड़ा माइंड को हम लोग मतलब शार्पन करेंगे, राइट। जैसे मान लो कि ये तुम्हारा सेल है, ठीक है, ई, तो एक्चुअली इसका मतलब क्या है कि इसका पोटेंशियल ई हुआ, इसका जीरो हुआ। अगर तुम इसको ए बोलते हो, इसको बी बोलते हो, तो V A minus V B, ठीक है। तो ये बताओ ये ई एम एफ ई का मतलब क्या होता है कि इसका वोल्टेज ई, इसका जीरो। तो बोलो ए का वोल्टेज कितना है, ई माइनस जीरो, तो क्या हो गया आपका ई हो गया, ठीक है। अब जैसे मान लो कि ये रेजिस्टेंस है आपका आर, इसमें करंट जा रहा है आई, ठीक है। तो देखो ये आपका ए है और ये आपका बी है, तो देखो करंट हाई से लो जाता है। तो देखो अगर मैं V A minus V B बोलूँ, ठीक है, तो डेफिनेटली ये हाई पोटेंशियल है, ये लो पोटेंशियल है, तो इसका जो डिफरेंस होगा वो पॉजिटिव होगा, तो ये क्या होगा, I R होगा, ठीक है। और अगर या तो V A minus I R is equal to V B लिखते हो आप, ठीक है ना, इसमें साइन कन्वेंशन में इसी कॉन्सेप्ट को यूज करते हो आप, जैसे कि आर हुआ, ये करंट I हुआ, तो जहां पर एंटर कर रहा है प्लस और माइनस, ठीक है। तो हम लोग क्या बोलते हैं कि अगर अलोंग द करंट जा रहे हैं, अगर अलोंग द करंट जा रहे हैं तो हम लोग, अ, साइन कन्वेंशन क्या लेते हैं, I R लेते हैं। तो देखो आप यहाँ से लिखना चालू करो तो वी ए और minus I R is equal to V B हो गया, ठीक है। अब देखो मान लीजिए कि ऐसा मैं बात करूं, अब जैसे तुम्हारा कि ये, अ, सेल है, ये ई एम एफ ई है, ये तुम्हारा रेजिस्टेंस आर है, करंट, अब ये ए हुआ और ये बी हुआ, ठीक है। अब ये देखो ये प्लस है, ये माइनस है, यहाँ पर करंट एंटर कर रहा है, ये प्लस है और माइनस है, ठीक है। अगर तुम इसको, आ, साइन कन्वेंशन के हिसाब से लिखोगे तो यहाँ का वोल्टेज क्या हुआ, वी ए, ये positive to negative minus E, positive to negative minus I R is equal to V B, ठीक है। तो देख लो आप अगर डायरेक्शन करंट के डायरेक्शंस में जाते हो तो पोटेंशियल कंटिन्यूसली क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। देखो यहाँ का वोल्टेज भी है, फिर और ई से अमाउंट से घट गया, फिर I R से घट गया, और फाइनली आप इसको बोल रहे हो वी बी, मतलब वी बी किसके बराबर हो रहा है, वो V A minus E minus I R, मतलब in the direction of the current potential continuously decreases. देख लो करंट उधर जा रहा है तो continuously V A minus E minus I R is equal to V B, या V B is equal to V A minus E minus I R. तो in the direction of the current, ठीक है, in the direction of current potential decreases, right, potential decreases, ठीक है। तो ये बात हो गया, ठीक है। और भी इसको एनालाइज कर सकते हो, दूसरे मेथड से भी एनालाइज कर सकते हो। जैसे मान लो कि तुम ऐसा बात करते हो, देखो अब ये देखो तुम्हारा ई है, ये आर है, ये करंट रन कर रहा है, ये ए है, ये बी है, इसको तुम मान लो एक्स। तो देखो तुम्हारा पता है कि ये हाई वोल्टेज है, ये लो वोल्टेज है, तो V A minus V X is equal to क्या होगा, ये इसका वोल्टेज क्या है, ई है, इसका जीरो है, तो ये ई माइनस जीरो, तो बोलो कितना हो गया, ई हो गया। अब ये V X, V X minus V B, तो बोलो ये हाई है, ये लो है, तो इसका कितना हो जाएगा, I R हो जाएगा। अब ये दोनों को ऐड कर दो तो ये तो कैंसिल हो गया, तो V A minus V B is equal to E plus क्या हुआ, I R हो गया। और अगर आप ऐसे V A minus E minus I R is equal to V B, तो वही पहले वाला बात हो गया, क्योंकि in the direction of the current potential decreases, तो वी ए उसमें से घट गया, माइनस ई, फिर उसमें से घट गया minus I R is equal to V B, okay right.